देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस के बधाई के साथ साथ जब बिहार वासियों को तेजस्वी यादव पिछड़ेपन और बेरोजगारी से आजादी दिलाने की बात करते हैं, तब इनकी चर्चा नीतीश कुमार के भाषण से भी ज्यादा तेज होती है। तब तेजस्वी यादव के बारे में सब लोग जानने की और ज्यादा कोशिश करते हैं और तब तेजस्वी के इस मोटिव को, तेजस्वी ने जो ये बात कहा, इस बात को लोग कहीं ना कहीं अपने ऊपर रख के देख रहे हैं, क्योंकि बिहार के इस परिदृश्य को बहुत अच्छे तरीके से भली भांति जानते हैं तेजस्वी यादव और वो उन चीजों से आजादी दिलाने की बात कर रहे हैं जिससे वाकई बिहार आज भी जूझ रहा है। आज आजादी दिवस के ऊपर जब तेजस्वी यादव लोगों को एक संदेश छोड़ते हैं, बिहार वासियों के लिए एक बात बोलते हैं, तो वो बात सोशल मीडिया के ऊपर खूब वायरल होता है। लोग इस बात की खूब चर्चा भी करते हैं और तेजस्वी इस तेजस्वी यादव के इस भाषण को खूब पसंद भी करते हैं। क्या कुछ कहा है तेजस्वी यादव ने, इसी के ऊपर हम बातचीत करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. तेजस्वी यादव जो कि लगातार अपने भाषण अपने सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट किए जाने की वजह से लगातार चर्चा में रहते हैं और ये जो भी सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देते हैं वो खबर बन जाती है, वो न्यूज बन जाता है। इतना पावर है तेजस्वी यादव में, जब वो लिख देते हैं जो कुछ, वही न्यूज हो जाता है और वही ब्रेकिंग न्यूज के तौर पे दिखाया भी जाने लगता है। इसी तौर पे तेजस्वी यादव ने भारतवासियों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी है और इसके साथ-साथ बिहार वासियों को उन्होंने कई चीजों से आजादी दिलाने की बात भी कह दी है। साथ ही साथ कहा है कि बिहार के हर एक स्वरूप में, बिहार के हर एक कंडीशन में वो बिहार के साथ हैं, बिहार वासियों के साथ हैं और वो ये लड़ाई लड़ेंगे भी। क्या कुछ कहा है तेजस्वी यादव ने, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये युवा नेता किस तरीके से बिहार के नब्ज को जानता है और क्यों बिहार के तमाम लोगों का चहेता है। इसी के ऊपर बातचीत कर रहा था। तो सबसे पहले आप जान लीजिए तेजस्वी यादव ने पोस्ट में क्या लिखा है। तेजस्वी यादव ने लिखा है कि भाई आप सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी के सहयोग से हम सब मिलकर गरीबी में जकड़े हुए, घरों से बिछड़े हुए, महंगाई और बेरोजगारी से बेहाल, विकास में पिछड़े सभी बिहार वासियों को गरीबी, पिछड़ेपन, बेरोजगारी और पलायन से जल्दी ही आजादी दिलवाएंगे और एक नया विकसित बिहार बनाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद। अब उन्होंने ये बात लिखा और कहा कि भाई ये जो पलायन होता है उससे आजादी दिलानी दिलानी है बिहार वासियों को। पिछड़ेपन की जो बात होती है, आपने तमाम जगह पे देखा होगा कि किस तरीके से बिहारियों को हे दृष्टि से देखा जाता है। इस पिछड़ेपन के टैग को हटाना है इसके अलावा इन्होंने बताया कि जो ये बेरोजगारी का आलम देखने को मिलता है बिहार में, इस बेरोजगारी के आलम से भी लोगों को आजादी दिलानी है। इसलिए मैंने कहा था कि तेजस्वी यादव उस नब्ज को जानते हैं जिस नब्ज से बिहार को कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा बिहार जो है वो परेशान है। उस बात को जानते हैं तेजस्वी यादव जिससे बिहार जूझ रहा है। बिहार वासी आज भी सरवाइव करने को मजबूर हैं, रोजगार के लिए या फिर रोजगार के लिए जिस तरीके से हो रहे पलायन है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज भी बिहार उससे जूझ रहा है। और आज स्वतंत्रता दिवस के मौके पे तेजस्वी यादव ने उन उन मुद्दों को उठाया जिससे बिहार जूझ रहा है और साथ ही साथ शायद तेजस्वी यादव की इस मुद्दा उठाने के बाद लोगों का ध्यान भी इसके ऊपर आकृष्ट होगा, क्योंकि आज स्वतंत्रता दिवस है। एक तरफ से वो स्वतंत्रता दिवस की बधाई दे रहे हैं, दूसरी तरफ वो कुछ चीजों से आजादी की बात कर रहे हैं, जैसे बेरोजगारी हो गया, पलायन हो गया, जिस तरीके से बिहार के को लोगों को पिछड़ेपन की दृष्टि से देखा जाता है, हे दृष्टि से देखा जाता है, उससे आजादी दिलाने की बात कर रहे हैं, जो वाकई काबिले तारीफ है और वाकई इसके ऊपर काम होना भी चाहिए। आप देख लीजिए, आजादी के बाद से बिहार जो है धीरे-धीरे पतन के कगार पे पहुंचा। एक एक करके लोगों ने, या फिर राजनेताओं की बात कर ले तो सबने अपना अपना फायदा साधा। लेकिन अब जब तेजस्वी यादव दूसरे तर्ज की बात कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अब वो उन चीजों पे काम करेंगे जो बिहार में आज तक किसी ने उसको ठीक करने के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और इन सब मुद्दों का अनदेखा किया है, जैसे बेरोजगारी, पलायन, बिहार का पिछड़ेपन, बिहार में रोजगार किस तरीके से आए, इन सब के ऊपर किसी ने ज्यादा काम नहीं किया। फैक्ट्रियां जो है वो बिहार में नहीं लगाई गई, बिहार को ठीक तरीके से औद्योगिक रूप से विकसित किया भी नहीं गया। और इसी की लड़ाई की बात कर रहे हैं और इसी लड़ाई को जीतने की, लड़ाई को लड़ने की बात तेजस्वी यादव कर रहे हैं। वाकई आप इस बात को समझिए, जब तेजस्वी यादव बेरोजगारी हटाने की बात करते हैं तो लोगों में एक भरोसा भी देखने को मिलता है, क्योंकि तेजस्वी यादव इससे पहले रोजगार बांटे हैं। तेजस्वी यादव से उम्मीद होती है कि वो किस तरीके से जाके पहले स्वास्थ्य केंद्रों में जाके उसकी जांच करते थे, तो लोगों को लगता है कि शायद तेजस्वी यादव अगर अभी भी होते तो स्वास्थ्य केंद्रों की जांच कर रहे होते और स्वास्थ्य व्यवस्था का ये हाल नहीं होता। तो इस तरीके से कई उम्मीद आज भी लोग तेजस्वी यादव से लगा के बैठे हैं। और स्वतंत्रता दिवस का ये पोस्ट जो है वो खूब वायरल हो रहा है, लोग इसे खूब पसंद भी कर रहे हैं, लोग इसे खूब शेयर भी कर रहे हैं। तेजस्वी यादव ने आज के दिन जो मुद्दा उठाया है, जिस लड़ाई की बात की है, आपको उस लड़ाई के बारे में क्या सोचना होता है, आप उसके बारे में क्या सोचते हैं, आप तेजस्वी यादव के बारे में क्या सोचते हैं, और जिस तरीके से एक उनका भरोसा जो है लोगों के ऊपर, बिहार वासियों के ऊपर और बिहार वासियों का उनके ऊपर, इस बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट कर दीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।